गुड इवनिंग एनोज। ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए ला रहा हूँ क्योंकि इस सत्र में 2023-24 में जो है एनसीसी के अंदर जो छात्रों का नामांकन होना है वो पिछले साल के तरह ही है। बीच में थोड़ा सा वेबसाइट उपलब्ध न होने के वजह से कुछ कंफ्यूजन हो गया था और चूँकि ये एक enrollment हुए एक साल हो चुका है पिछले साल, तो बहुत सारे एएनओ का रिक्वेस्ट मेरे पास आ रहा था कि सर दोबारा आप इस पे एक वीडियो बनाएँ ताकि हमें आसानी हो, क्योंकि पिछले बार भी जो हुआ था वो पहला बार था तो बहुत सारे अप डाउन हुए थे और इस बार चूँकि सेकेंड टाइम है तो एक हमारा रिव्यू हो जाएगा, रिकैप हो जाएगा और दूसरा अगर कोई चेंजेज आए होंगे या जो नए बने होंगे उनके लिए भी एक ये डेमो वीडियो हो जाएगा। तो आप लोगों के रिक्वेस्ट के वजह से मैं ये वीडियो लेके आया हूँ, जो आपको डिटेल में एक एनओ को बताया जाएगा कि किस तरह से उसको इस ऑनलाइन Enrollment के अंदर काम करना है। इसके पहले मैं बैकग्राउंड में बता दूँ कि इस साल भी जो इस साल का सत्र है, सेशन है 2023-24, इसमें भी जो एडमिशन का तरीका है पिछले साल की तरह सेम है, कोई बदलाव नहीं है। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, पिछले साल एनसीसी का ऑनलाइन Enrollment प्रोसेस किया गया था। जो वेबसाइट था वो एनसीसी ऑटो के नाम से जाना जाता था। उसका जो लिंक है वो आपको डीजीएनसीसी के वेब पेज से लें, अदरवाइज आप याद करेंगे या कोई और लोग बताएँगे तो आप गलत वेबसाइट पे भी भटक सकते हैं। और देख ही रहे हैं कि आजकल तरह तरह के स्कैम हो रहे हैं, तो आप गलत वेबसाइट पे न जाएँ, सही वेबसाइट पे जाएँ। इसी के लिए ये मैं वीडियो लेके आया हूँ और ये वीडियो स्टूडेंट के लिए भी है और एएनओ के लिए भी है। जो एएनओ नहीं बन पाए हैं, सीटीओ हैं, उनके लिए भी है और पीआई के लिए भी है। वो भी अब ये वीडियो एएनओ को दिखा के उनको जो दिक्कत आ रही होगी तो उनको वो उसमें मदद कर सकते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया, इस सत्र 2023-24 में ऑनलाइन Enrollment प्रोसेस जो है वो डीजीएनसीसी की तरफ से बनाया गया है। उसका लिंक आपको डीजीएनसीसी की वेबसाइट पे है। वहाँ से उस वेबसाइट पे जाके एक स्टूडेंट को ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए क्या-क्या करना होता है, इसके लिए ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बना रखा है। उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। वहाँ पर जाएँ और क्लिक करें तो वहाँ पे आपको एक कैडेट को या एक छात्र को जो है उसको बिल्कुल पता चल जाएगा कि इस बार ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है। तो स्टूडेंट के लिए भी और पीआई के लिए भी ऑनलाइन प्रोसेस जो है वो मैंने डायरेक्ट जो प्रोसेस है वो हमने एक वीडियो पे डाल रखा है। आप यूट्यूब पे जाएँ, वहाँ पे एक्सप्लोर विथ AnilAsha करके सर्च करेंगे तो एक आपको मिलेगा। उसके अंदर जब उस चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे तो उसके अंदर आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगा NCC एग्जाम, जिसमें आपको सारे NCC से संबंधित जितने भी आपके ट्रेनिंग, सिलेबस, सब्जेक्ट, वो सारा चीज विवरण जो है, कैंप, तो हर चीज का जो है वीडियो मैंने बना के डाला है। और जो भी वीडियो मैंने उसमें डाला है वो आपका डीजी NCC के मुताबिक, सिलेबस के मुताबिक ही है। बाकी जगहों मैंने देखा कि वीडियो जो लोगों ने डाल रखे हैं वे सही नहीं है और सिलेबस के मुताबिक नहीं है। तो मेरा प्रयास ये रहा है कि मैं आपको प्रमाणिक, सही और करेक्ट जो है वीडियो लाऊं, ताकि आप भटके नहीं, आपका जो महत्वपूर्ण टाइम है, कीमती वक्त है, वो जाया नहीं हो। तो वहाँ पे उस वीडियो को आप देखें। जो पुराने कैडेट्स हैं वो वहाँ पे देख के ऑनलाइन पढ़ाई कर सकते हैं। जो नए कैडेट हैं वहाँ पे जाके ऑनलाइन Enrollment का प्रोसेस देख सकते हैं, समझ सकते हैं। कोई दिक्कत अगर है तो वहाँ पे वो अपने कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट दे सकते हैं। वहाँ पे उनके वो जो शंका होगा, सुबह होगा, उसको दूर कर दिया जाएगा। उसके बाद अगर आपने वहाँ एडमिशन, मान लीजिए हमारे कुछ ऐसे सब्सक्राइबर होंगे जिन्होंने एडमिशन ले रखा है, तो उसके लिए अगर आप देखेंगे कि NCC Exam Playlist के अंदर शुरुआती वीडियो में ही दो वीडियो मैंने अपलोड किया है, एक जूनियर डिवीजन के लिए, एक सीनियर डिवीजन के लिए, कि आपको कैसे पढ़ाई शुरू करनी है, पढ़ाई में क्या-क्या पढ़ना है। तो जिस भी कैटेगरी में आप हैं, सीनियर हैं या जूनियर हैं, उस कैटेगरी का वो वीडियो आपका पहला वीडियो होगा। उस वीडियो को अवश्य देखें, पूरा देखें और उसको नोट्स बनाएं, ताकि आपको ब्लॉक सिलेबस, डिटेल सिलेबस, कौन सा कितने पीरियड क्लास चल रहे हैं, किसका थ्योरी है, किसका प्रैक्टिकल है, किसका डेमो है, वो सब चीज का डिटेल विवरण वहां आपको मिल जाएगा। अब हम वापस आते हैं कि जो स्टूडेंट थे उनके लिए तो हमने वीडियो अपलोड कर दिया। उनके वीडियो की लोकप्रियता को देखते हुए बहुत सारे एएनओ पीआई का रिक्वेस्ट आया कि आप एएनओ का जो लॉगिन होता है उसके बाद जो एक लेवल अप होता है, जब ऑनलाइन एप्लीकेशन कैडेट्स या स्टूडेंट जब भरते हैं, वो एप्लीकेशन उस स्कूल में, जिस स्कूल को उन्होंने चुना है या इंस्टीट्यूट को चुना है, उसके एएनओ के पास पहुंचता है। एएनओ उसको वेरीफाई करता है और वेरीफाई करने के बाद अगर वो ठीक है, वो छात्र या छात्राएं जो भी हैं NCC के लिए उपयुक्त है, फिर वो उनको अप्रूव करता है। तो वो फिर थर्ड लेवल पे बटालियन पे जाता है। फिर बटालियन में उसका दोबारा फिर से चेक किए जाते हैं सारे डॉक्यूमेंट्स। अगर सब कुछ सही है तो वहां अप्रूव करते ही उनको रेजिमेंटल नंबर अलॉट हो जाता है और वो नियमतः NCC में इनरोल हो जाते हैं और NCC के सारे फायदे के उठाने के लिए हकदार हो जाते हैं। तो अब हम आते हैं दूसरे स्टेज का जो था, जिसमें एनओ का जो ऑनलाइन या ऑफलाइन कैसे Enrollment करना है, क्या करना है, उसके बारे में जानकारी चाहिए था। तो अभी मैं आपको शुरू से बता रहा हूं कि आपको क्या-क्या करना है और कैसे करना है। तो सबसे पहला चीज आता है कि वेबसाइट, किस वेबसाइट पे हमें जाना है, हमें कहाँ पे जाना है। तो वो मैं आपको तरीका यहाँ बताऊंगा। उस वेबसाइट पे जाने से पहले सभी एएनओ को अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड पता होना चाहिए। अगर आपके पास लॉगिन आईडी नहीं है, पासवर्ड नहीं है, तो आप अपने बटालियन से संपर्क करें। बटालियन में कमान अधिकारी होंगे या प्रशासनिक अधिकारी होंगे, एओ साहब होंगे या सीओ साहब होंगे, वे आपको हर एएनओ को लॉगिन आईडी और पासवर्ड वो प्रदान करेंगे। अगर आप भूल गए हैं तो आपको याद दिला दूं, लॉगिन आईडी जो है वो आपका ईमेल आईडी है। जो जो आपने ईमेल बटालियन में दिया है वही आपका ईमेल है, वही आपका लॉगिन आईडी है। पासवर्ड बटालियन आपको जो रीसेट करके देगी वो आपका पासवर्ड होगा। आप उस पासवर्ड को बदल भी सकते हैं और अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो आप उस पासवर्ड को रीसेट करने के लिए बटालियन संपर्क करेंगे तो बटालियन आपके पासवर्ड को रीसेट कर देंगे। तो अभी आपको मैं एक नमूने के तौर पे एक इंस्टीट्यूट के एएनओ के लॉगिन के द्वारा मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे कैसे आगे बढ़ना है, क्या क्या करना है। तो सबसे पहले हमें ये पता करना है कि हमारा वेबसाइट जो है ऑनलाइन एनरोलमेंट का वो कहाँ मिलेगा, कैसे पता चलेगा। याद रखना तो सबकी बस में है नहीं कि पूरी वेबसाइट की एड्रेस याद रखा जाए। तो उसके लिए सबसे साधारण सरल जो तरीका है, सबसे पहले आप डीजीएनसीसी टाइप करेंगे और उसको सर्च करेंगे गूगल में। तो जैसे ही आपने डीजीएनसीसी टाइप करके सर्च किया तो जो सबसे पहला वेबसाइट आया, अगर उस वेबसाइट के एड्रेस को ध्यान से पढ़ेंगे तो ये NCC सॉरी HTTPS करके आगे जाएगा, मतलब ये सिक्योर लिंक है, India N C C dot N I C dot I N. तो ये जो वेबसाइट देख रहे हैं फर्स्ट, यही आपका डीजीएनसीसी का वेबसाइट है। जैसे मैं अभी देखिए इस पर क्लिक कर रहा हूं, क्लिक करते ही आपका ये डीजीएनसीसी का वेब पेज खुल गया, जिसमें आप देख रहे हैं कि जो हमारे डीजीएनसीसी हैं उनका पिक्चर लगा हुआ है और उनके बारे में, जीवनी के बारे में लिखा हुआ है। तो ये आपका डीजीएनसीसी का वेब पेज है। फिर यहाँ पे क्लिक करें होम। अगर आप देखेंगे बाईं तरफ एनसीसी कोर का जो मेन लोगो है उसके नीचे होम लिखा हुआ है। होम पे क्लिक करते ही आपका वेब पेज खुलेगा। ये डीजीएनसीसी का मेन वेब पेज है। इसका एड्रेस जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं। मेरे कर्सर को अगर आप ध्यान से देखेंगे, India N C C dot N I C dot I N, तो ये ये भी आप याद रख सकते हैं और जो तरीका मैंने बताया गूगल से सर्च करके वो भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे बटन दबाएंगे तो आपका होम पे आ जाइएगा। होम पे आते ही आपको ये स्क्रीन दिखेगा, इसमें आपको नीचे स्क्रॉल करना है।
स्क्रॉल करते ही बीच में आप देखेंगे कि ये तीन आइकॉन बने हुए हैं, competition result, NCC enrolment, honours and award. तो अगर आपने मेरे जो स्टूडेंट के लिए मैंने जो वीडियो अपलोड किया था, स्टूडेंट को मैंने बोला था वो यहाँ पे क्लिक करेंगे। अगर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो स्टूडेंट के लिए वेबसाइट डायरेक्ट खुलेगा। और अगर आपको एएनओ का चाहिए तो यहाँ से भी आप जा सकते हैं। और दूसरा तरीका भी है, जैसे अभी मैं आपको ये तरीका एक बताता हूँ। तरीका जो प्रथम तरीका है कि हमने इसको क्लिक किया, ये एक वार्निंग आएगा कि आपको दूसरे वेबसाइट पे ले जाया जा रहा है, आप कोई चिंता की बात नहीं है, यहाँ पर आपने ओके दबा देना है। ओके दबाते ही आपको ये एक वेब पेज खुल जाएगा। इस वेब पेज के अंदर N C C auto dot G O V dot I N oblique जो है ये आपका enrollment आएगा। तो ये आपका कैडेट का है। इसके बारे में जो डिटेल विवरण है, फॉर्म कैसे है, क्या है, पर्सनल डिटेल ये सब कैसे भरना है, ये मैंने जो बताया आपको, जो इसके पहले का वीडियो है उसमें हमने डाल रखा है और ये स्टूडेंट के लिए है। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है। इसको स्क्रॉल करके जब आप नीचे आएंगे तो नीचे अभी आप देखेंगे feedback, admin login, website policy, contact us, help, web information manager. ये जो लाइन है ब्लू कलर का, इसमें एक है एडमिन लॉगिन। ये आप एडमिन लॉगिन देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने कर्सर रखा हुआ है। तो इसको ध्यान से देखें, यहाँ पे क्लिक करते ही एएनओ का वेब पेज लॉगिन करने का खुलेगा। तो अब चलिए अभी हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे क्लिक करते ही जो है आपको खुलना चाहिए। तो दोबारा हम ट्राई कर लेते हैं। हाँ, ये जो आपका खुल गया admin, N C C auto gov dot I N oblique admin. तो एडमिन डालते ही जो है आपका ये वेब पेज खुलेगा। ये वेब पेज बटालियन के लिए भी है और एनओ के लिए भी है। यहां पे जो मैंने बताया कि जो आपका ईमेल है वो ईमेल आपका जो है एक नमूने के तौर पे एक हमने ईमेल डाला, तो ये ईमेल हो गया आपका लॉगिन आईडी, और जो पासवर्ड आपको बटालियन ने दिया है वो पासवर्ड आप यहाँ पे टाइप करके लॉगिन कर सकते हैं। पासवर्ड आपको अगर भूल गए होंगे, याद नहीं है, तो ये पासवर्ड आप बटालियन से दोबारा मांग सकते हैं। लॉगिन आईडी भी अगर आपका चेंज हो गया होगा तो आप दूसरा लॉगिन आईडी भी जनरेट करा सकते हैं। तो लॉगिन आईडी और पासवर्ड आप बटालियन से रीसेट करा सकते हैं, चेंज करा सकते हैं, सब कुछ करा सकते हैं। लेकिन जब एक बार आपको पासवर्ड मिल जाता है तो आप पासवर्ड बदल भी सकते हैं, आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। उसके बाद नीचे में है यहाँ पर कैप्चा। कैप्चा के अंतर्गत यहाँ पे जो लिखा हुआ है वो आप टाइप कर सकते हैं। कभी-कभी कंफ्यूजन होता है कि ये ओ है या ज़ीरो, ये जब समझने में दिक्कत होती है तो आप यहाँ रिफ्रेश करेंगे तो नया कैप्चा आ जाएगा। तो कभी भी अगर कैप्चा को समझने में या देखने में दिक्कत आ रही है तो आप उसको बदल भी सकते हैं, नया कैप्चा डाल सकते हैं।
या अगर वो ले नहीं रहा है तो भी कर सकते हो। यहाँ पे हमने कैप्चा डाल दिया, लॉगिन किया तो ये लॉगिन हो गया। ये आपका जो डैशबोर्ड खुला, ये डैशबोर्ड एएनओ का डैशबोर्ड है। इसके अंतर्गत यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये आपका नाम लिखा हुआ नजर आएगा, यहाँ पे आपका प्रोफाइल नजर आएगा, यहाँ पर से आप पासवर्ड चेंज कर सकते हैं, यहाँ से आप साइन आउट कर सकते हैं। इस कोने पे दाहिने तरफ जो मैंने दिखाया आपको, ये आपको दिखेगा। और बाईं तरफ अगर हम आते हैं तो डैशबोर्ड है और यहाँ रजिस्ट्रेशन है। तो बाय डिफॉल्ट ये डैशबोर्ड पे आएगा और डैशबोर्ड पे ये खुलेगा Enrollment. Enrollment के अंदर ये जो आप Enrollment देख रहे हैं बाईं तरफ, इसके अंदर दो टैब हैं, एक है ई एप्लीकेशन और दूसरा है ऑफलाइन एप्लीकेशन। अब मैं पहले चलता हूं, बाय डिफॉल्ट ये आपका ई एप्लीकेशन खुलेगा। तो यहाँ पे आप देखते हैं कि कुछ डाटा दिखा रहा है। ये डाटा पिछले साल का है, जो डाटा दिखा रहा है ये आपका 2022 का है। अब चलिए इस डाटा को समझने की कोशिश करते हैं कि क्या है। तो पिछले साल जो है इस इंस्टीट्यूट से एएनओ के पास टोटल 54 एप्लीकेशन ऑनलाइन सबमिट हुए थे, जिनमें से एएनओ ने 25 को अप्रूव किया, पेंडिंग कोई नहीं है उनके पास, और बाकी 29 में कोई गलतियां होंगी, त्रुटि होंगे, जिसके वजह से एएनओ ने उसको रिजेक्ट कर दिया। अब जो एएनओ ने 25 अप्रूव किए वे कहां चले गए? वे बटालियन लेवल पे चले गए। फिर बटालियन ने उनको चेक किया और फिर ये जो दिख रहा है ब्लू कलर में Enrollment अप्रूव्ड बाय यूनिट, तो बटालियन ने ये 25 बच्चों का Enrollment अप्रूव कर लिया। तो इस इंस्टीट्यूट का मतलब है कि यहाँ पे 50 की नफरी थी, तो इसका मतलब है कि यहाँ पे हाफ प्लाटून था और हाफ प्लाटून के अंतर्गत एक साल 25 वैकेंसी बनती है, चौवन एप्लीकेशन आए, उनतीस रिजेक्ट हुए और एएनओ ने 25 एक्सेप्ट किया, अप्रूव किया और वो पच्चीसों के पच्चीसों को बटालियन ने अप्रूव किया और ये बच्चे इनरोल्ड हो गए। इस इंस्टीट्यूट में हो सकता है कुछ ऑफलाइन लोगों ने भी अप्लाई किया हो। ऑफलाइन अप्लाई देखिए जीरो जीरो दिखा रहा है, मतलब ऑफलाइन किसी ने नहीं किया था। अगर पिछले साल ऑफलाइन किए रहते तो वो यहाँ पे डिटेल आता। अब यहाँ पे मैं डिटेल में थोड़ा सा ये बताना चाहूंगा कि ई एप्लीकेशन और ऑफलाइन एप्लीकेशन ये क्या है, क्योंकि इसमें देखा मैंने बहुतों को कंफ्यूजन रहता है। ई एप्लीकेशन का मतलब लॉगिन जो मैंने आपको आईडी दिखाई थी, जिसमें स्टूडेंट अपने घर से या साइबर कैफे से स्टूडेंट जब खुद अपलोड करता है वो ई एप्लीकेशन कहलाता है। ई एप्लीकेशन फॉर्म जो है, जब स्टूडेंट अपनी आईडी से, अपने ईमेल से अगर एप्लीकेशन लोड करता है तो ई एप्लीकेशन कहलाता है। बट किसी वजह से, खास करके जूनियर डिवीजन या जूनियर विंग में जब बच्चे नहीं कर पाते हैं या जो मतलब कंप्यूटर नहीं चला पाते हैं, दिक्कत आती है, तो वे उस इंस्टीट्यूट या कॉलेज में जाके एएनओ के द्वारा भी फॉर्म अपलोड करा सकते हैं। तो जब फॉर्म एएनओ के लॉगिन से अपलोड होगा वो कहलाएगा ऑफलाइन एप्लीकेशन। तो जो भी एप्लीकेशन बच्चों ने डायरेक्ट नहीं किया, अपने एएनओ की मदद ली, एएनओ ने उसे हेल्प किया एप्लीकेशन को अपलोड करने में, वो कहलाएगा ऑफलाइन एप्लीकेशन। ऑफलाइन एप्लीकेशन का मतलब हुआ कि जो स्टूडेंट है उन्होंने अपना सारा डॉक्यूमेंट कागज लेके अपने एएनओ के पास गए और एएनओ ने उसको अपलोड किया। तो जितना भी वो अपलोड करेंगे एएनओ, वो यहाँ पे आ जाएगा, टोटल फॉर्म रिसीव्ड। तो ये जो फॉर्म रिसीव हुआ एएनओ को फिजिकल हार्ड कॉपी जो बोलते हैं, फिजिकल फॉर्म में जो रिसीव होगा वो यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद फिर वो बैठ के अपने टाइम से चेक करेंगे। चेक करने के बाद फिर जिनको अप्रूव करेंगे वो यहाँ पे आएगा, जिसको नहीं अप्रूव करेंगे वो पेंडिंग में होगा, और जिसमें उनके फॉर्म में कुछ गलतियां अगर होती हैं रिजेक्ट करेंगे तो वो यहाँ आएगा। तो जितने ये ऑफलाइन अप्रूव करेंगे वो फिर कहाँ चला जाएगा, बटालियन में। तो बटालियन भी उसको चेक करके अप्रूव करेगी तो वो यहाँ आ जाएगा। तो यहाँ से ये पता चलता है कि इस मॉड्यूल के अंदर जितने भी डाटा हैं, मतलब ये ऑफलाइन फॉर्म एएनओ के लॉगिन से भरा हुआ है और उसका ये विवरण है। तो उम्मीद है कि ये आपको डैशबोर्ड क्लियर हो गया होगा। अब हम चलते हैं वर्तमान सत्र 2023-24 में कैसे बच्चों का नामांकन किया जाएगा। जब बच्चे, आपको मैंने बताया कि जो पिछला वीडियो का मैंने लिंक बताया और जिसमें मान लो कि आपके बच्चे स्टूडेंट जो हैं उन्होंने ऑनलाइन फार्म भर दिया, अगर ऑनलाइन फार्म भर देंगे <clears throat> तो वो आपको यहाँ पे आ जाएगा। अब यहाँ पे आएगा तो ये पिछला भी है और नया भी आ जाएगा। तो यहाँ पे कोई डिस्टिंग्विश नहीं है कि ये पिछला है कि नया है। यह जानने के लिए आपको ये जो देख रहे हैं इस आइकॉन पे क्लिक करना होगा। जैसे अभी मैं क्लिक कर रहा हूं, क्लिक करने के बाद ये एनरोलमेंट डेट है, यहाँ पे क्लिक करते ही वो सॉर्टिंग हो जाता है। तो आप अगर देखेंगे, दोबारा मैंने क्लिक किया, असेंडिंग डिसेंडिंग यहाँ से डिसाइड होता है। तो अभी यहाँ पर देख रहे हैं कि जो सबसे लेटेस्ट कैडेट का स्टूडेंट का डायरेक्ट जो फॉर्म भरा हुआ था वो सात दस दो हजार बाईस, मतलब 2023 का कोई बच्चों ने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है। भरेगा तो वो यहाँ पे आ जाएगा, फिर आप उसको देख सकते हैं, एक्सेप्ट कर सकते हैं, रिजेक्ट कर सकते हैं, अप्रूव कर सकते हैं।
तो ये मैंने आपको बताया कि अगर बच्चों ने ऑनलाइन फॉर्म भरा तो वो यहाँ पर आपको नंबर बढ़ता जाएगा और यहाँ से आप क्लिक करके जो मैंने भी दिखाया एप्लीकेशन फॉर्म का डेट वहाँ से देख सकते हैं। उसी तरह से अगर आपने किसी का भरा होगा वो यहाँ पे आएगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे, डेट के हिसाब से आप देखेंगे तो आपको पकड़ में आ जाएगा कि ये 2023 का है या 2022 का है। अब ये तो हो गया कि अगर आपने कर दिया है तो उसका डाटा यहाँ दिखेगा। अब हम आते हैं कि नया कैसे करना है। तो नया में अगर आप ऑफलाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ रजिस्ट्रेशन में आना पड़ता है और यहाँ पे Enrollment, ये जो डैशबोर्ड के बगल में एक दूसरा मेनू है रजिस्ट्रेशन, और उसके नीचे आप ये देख रहे हैं Enrollment. तो यहाँ पे जब हम क्लिक करेंगे तब हमारा ये ऑफलाइन का प्रोसेस ANO की तरफ से चालू होगा। तो यहाँ पे अगर हमने क्लिक किया तो ये खुल जाता है। इसमें भी अगर आप देखते हैं कि जो 2022 का है, मतलब इस साल इस इंस्टीट्यूट या कॉलेज के अंदर कोई भी Enrollment नहीं हुआ है और नया Enrollment करना है। कैडेट ने अगर अपने स्टूडेंट ने अपने लेवल पे अगर अपलोड कर दिया तो वो आपको डैशबोर्ड पे आ जाएगा। नहीं किया, हार्ड कॉपी लेके वो आगे कॉलेज और स्कूल में कि सर हमसे हो नहीं पा रहा है, आप कर दें, तब आप कहाँ से करेंगे? तो आपको रजिस्ट्रेशन में जाके Enrollment पे क्लिक किया, ये डाटा आ गया। यहाँ से दिख रहा है कि 22 का है, मतलब 23 में हमने अभी कोई भी डाटा अपलोड नहीं किया है। फर्स्ट डाटा कैसे अपलोड करेंगे? अब आ जाइए दाहिने तरफ, आपको एक्सपोर्ट टू पीडीएफ एक्सेल का ये आइकॉन दिख रहा है। उसके पहले एक ये प्लस साइन है। अगर हम प्लस साइन पे माउस के मार्कर को लेके जाते हैं तो वहां क्या लिखा हुआ आ रहा है, ऐड Enrollment. ये प्लस साइन पे ले आना है। देखिए अभी हमने दोबारा ले, लेके आए प्लस साइन पे, तो क्या लिखा हुआ आ रहा है, पॉपअप हुआ ऐड Enrollment. अब इसको हम क्लिक कर देते हैं। जैसे हम क्लिक करेंगे तो आपका ये एक वेब पेज खुलेगा जिस पे आएगा ऐड Enrollment. मतलब यहां से आप अपने इंस्टीट्यूट के छात्रों का फॉर्म ऑफलाइन मोड में अपलोड कर सकते हैं। बाकी चीजें विवरण जो है सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, इसमें ज्यादा कोई डिटेल बताने की जरूरत नहीं है। पहला नाम, middle name, last name, gender, mobile number, email ID, photo, तो इन सब का विवरण मैंने छात्र में जो बता रखा है वही चीज यहाँ पर है। तो यहाँ से फोटो अपलोड करेंगे। फोटो के बारे में मैंने वीडियो में बता रखा है, उसको देख लें। अगर आपने नहीं देखा है तो क्या-क्या सावधानी बरतनी है। गलत फोटो होगा रिजेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ, पिता का नाम, भारतीयता, मदर नेम, किस क्लास में स्टडी कर रहा है वो आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। कैटेगरी जो है उसकी जनरल, ओबीसी, एसटी, एससी क्या है वो यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। स्टेट यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। Type of cadet, junior, senior, girls, boy जो भी है वो यहाँ से सेलेक्ट होगा। Wing, army, navy, air force जो भी है आपका स्कूल के अंदर या इंस्टीट्यूट में जो भी आपका है उसके हिसाब से होगा। फिर ये एड्रेस है, फिर एनओके का एड्रेस है, फिर प्रेजेंट एड्रेस है, फिर मेडिकल कैटेगरी है। तो ये सारा विवरण सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। बैंक अकाउंट नंबर पूरा सही सही चेक करके भरेंगे। अगर न्यूमरल्स के पहले जीरो है उसको भी यहाँ लिखेंगे। होल्डर का नाम भी बिल्कुल उसी तरह से होगा जिस तरह से पासबुक में लिखा है। बैंक अकाउंट टाइप में आप सेविंग सेलेक्ट करेंगे, करंट नहीं करेंगे, सेविंग सेलेक्ट होगा। उसके बाद बैंक का नाम, एड्रेस, आईएफएससी कोड, स्पोर्ट्स, कोई अगर इसको करिकुलम एक्टिविटीज है किस लेवल पे क्या है वो सब भरना है। विलिंगनेस ऑफ Enrollment में यस होगा। कन्विक्शन बाय क्रिमिनल कोर्ट जो भी है यस नो उसके हिसाब से भरेंगे। Willing to marry, willing to undergo military training yes होगा। Willing to serve in NCC yes होगा। अगर वो पहले किसी डिसिप्लिनरी ग्राउंड पे एनसीसी से निकाले गए हैं उसका विवरण होगा। पहले कभी अप्लाई किया हुआ है तो उसका विवरण यहाँ होगा। उसके बाद आ जाते हैं हम जो आपकी हार्ड कॉपी फॉर्म है, एक्सेप्टेंस ऑफ Enrollment जो फर्स्ट पीडीएफ है उसको यहाँ अपलोड करेंगे। Acceptance of enrolment, extension of enrolment admission के लिए नहीं है, ये उनके लिए है जो ए बी और सी में अगर फेल हो गए हैं उनको एक्सटेंशन चाहिए तो उसके लिए यहाँ पे है। फोटोग्राफ्स, मेडिकल सर्टिफिकेट यहाँ पर है। नॉमिनेशन टू CWS यहाँ पे अपलोड होगा। उसके बाद आधार कार्ड यहाँ होगा, बैंक का पासबुक यहाँ पे होगा। कॉलेज एडमिशन प्रूफ मैंने पहले ही बता रखा है कि कॉलेज एडमिशन प्रूफ आपको यहाँ अपलोड करना है। तो कॉलेज एडमिशन प्रूफ के तौर पे आपने अगर फीस भरा है तो उसकी रसीद आप यहाँ अपलोड कर सकते हैं। कुछ स्कूल कॉलेज है जहाँ पर फीस नहीं है, फ्री एजुकेशन है, या किसी बच्चों ने अगर फी को गुम कर दिया है, उस परिस्थिति के अंतर्गत प्रिंसिपल का एक सर्टिफिकेट होगा, सर्टिफाइड that जो भी स्टूडेंट का नाम होगा, सन ऑफ या डॉटर ऑफ जो भी है, पिता का नाम होगा। उसके बाद वो किस क्लास में उसका एडमिशन हुआ है वो क्लास का नाम होगा, किस सत्र में हुआ है, तो तेईस चौबीस सत्र है तो तेईस चौबीस सत्र या उसके पहले पिछले साल वो एट्थ क्लास में था या सेवेंथ में एडमिशन लिया, जिस क्लास में लिया है वो होगा, और वर्तमान में किस क्लास में है और किस सत्र में है वो होगा। फिर उसका एडमिशन नंबर होगा, उसका रोल नंबर होगा, उसका क्लास होगा। तो ये सारे जो आवश्यक विवरण के साथ प्रिंसिपल साइन करेंगे, एनओ भी उसको साइन करेंगे, तो ये आप एडमिशन प्रूफ में वो डाल सकते हैं। Enrollment ईयर ऑटोमेटिक 2023 होगा। तो ये सब जब चीज़ें लोड, लोड करेंगे तो वो सारे उसके जो है थंबनेल यहाँ पे बन जाएंगे। अब बनने के बाद आखिरी में यहाँ पे आपको सेव कर देना है। जैसे ही आप सेव करेंगे तो वो आपको डैशबोर्ड के अंदर ऑफलाइन में यहाँ पे, ये अभी मैंने ऑफलाइन क्लिक किया, टोटल फॉर्म रिसीव्ड वो यहाँ पे वन टू थ्री फोर करके ये बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। फिर आप उसको चेक करके दोबारा अप्रूव करेंगे तो फिर ये बटालियन में चला जाएगा। तो इस तरह से मैंने बताया कि किस प्रकार से एएनओ ऑफलाइन मोड में अपने बच्चों का फॉर्म भर सकते हैं। जो बच्चों ने खुद ही, जो समझदार हैं, टेक सेवी हैं, जिनको IT का नॉलेज है, वो फॉर्म भरेंगे, वो यहाँ पे आएगा ई एप्लीकेशन में।
तो इस तरह से आप उनको ऑनलाइन और ऑफलाइन भर सकते हैं। वो दोनों हालात में उनके जो डॉक्यूमेंट हैं वो इंस्टीट्यूट में आएंगे, आपके पास एनओ के पास आएगा, एनओ चेक करेंगे, चेक करने के बाद जब एनओ अप्रूव करेंगे तो वो बटालियन में जाएगा और फिर वो सारा हार्ड कॉपी जो है कागज बटालियन में जाएगा, बटालियन दोबारा उसको चेक करेगी और बटालियन के चेक करने के बाद वो अप्रूव करेगी, उसको रेजिमेंटल नंबर मिल जाएगा। तो उम्मीद है कि इस तरह से आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन कैसे एप्लीकेशन एक्सेप्ट करना है, कैसे उसको अपलोड करना है, उसकी विस्तृत जानकारी मैंने इस वीडियो में दे दी है। और फिर भी अगर आपके मन में कोई शंका है, कोई समाधान अगर आप चाहते हैं तो आप इस वीडियो के कमेंट में डालेंगे तो वहाँ से मैं आपको उसकी डिटेल बता दूंगा। और उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद होगा। आप इस वीडियो को अवश्य देखें, लाइक करें और शेयर करें ताकि सारे एएनओ को पता चल सके, कोई गलती नहीं हो, किसी वजह से किसी छात्र को एनसीसी से एडमिशन से वंचित न होना पड़े। तो उस सब वीडियो में, उस सब कार्यों के लिए ये एक वीडियो छोटा सा एक बनाया है मैंने, ताकि आप सबको फ़ायदा हो। तो अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह के जो जानकारी वाली वीडियोज़ हैं वो आपको मिलता रहे। और जो को चाहिए आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर सकते हैं ताकि सभी इससे लाभान्वित होंगे। जय हिंद। और जब आपका आखिरी में सब कुछ हो जाता है तो फाइनली आप यहाँ से लॉग आउट या साइन आउट हो जाते हैं। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। जय हिंद।